इस समय हम नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भीड़ बढ़ती जा रही है, क्योंकि दीपावली की भीड़ है, त्योहारी भीड़ है और यहाँ पर रेलवे ने इंतज़ाम कर रखे हैं।
कोविड प्रोटोकॉल का ध्यान रखें। भारतीय रेल के द्वारा बार बार की जाने वाली उद्घोषणा को ध्यान में रखते हुए सही समय पर सही प्लेटफॉर्म पर सही समय से पहुँचे
तो रेलवे ने जो इंतज़ाम किए हैं वो इंतज़ाम हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके के हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि टेंट लगाया गया है, एक बड़ा टेंट लगाया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बड़े-बड़े टेंट ऐसे दो लगाए गए हैं और यहाँ जो इंतज़ाम है उन इंतज़ाम को हम आपको दिखाते हैं।
व गाड़ी में आप अपना स्थान ग्रहण करें। जहाँ तक भी गाड़ी में चढ़ते उतरते समय आप अपने कीमती सामान, मोबाइल, पर्स, चैन, बैग व बच्चों आदि का ध्यान रखें।
यहाँ अंदर आकर आप देखेंगे तो तमाम लोग बैठे हुए हैं और उनके लेटने या बैठने का भी इंतज़ाम है यहाँ पर। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि इस पूरे के पूरे इलाके पर नज़र रखने के लिए मिनी कंट्रोल रूम बनाया गया है, जिसमें स्पेशल ड्यूटी ऑफिसर्स को लगाया गया है, जो पूरे के पूरे हम कह सकते हैं इलाके पर नज़र रख रहे हैं।
गाड़ी में किसी भी अनजान व्यक्ति से कोई भी खाने पीने की वस्तु न लें। किसी भी अनजान व्यक्ति पर भरोसा कर आप अपना सामान न करें।
और जैसे जैसे भीड़ बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हम कह सकते हैं रेलवे के लिए ये जो काम है और ज़्यादा टफ होता चला जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो लोगों को सही तरीके से पहुँचाना रेलवे की जिम्मेदारी है और ये पूरी कोशिश की जा रही है कि यहाँ जो लोग आएँ वो कहीं ना कहीं असंतुष्ट ना रहें। तो यहाँ हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके की व्यवस्था है। अलग-अलग पूछताछ काउंटर बनाए गए हैं। तो पूछताछ काउंटर पर आप देख सकते हैं भीड़ अभी से लगनी शुरू हो गई है और यहाँ जो लोग आए हुए हैं वो लोग पूछताछ कर रहे हैं। तो पूछताछ के लिए अलग काउंटर बनाया गया है। यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके का काउंटर है। तो यहाँ पूछताछ काउंटर है, साथ ही साथ आरक्षण काउंटर भी है, यानी आप यहाँ पर आकर करंट बुकिंग भी करा सकते हैं। और यहाँ रेलवे के जो आ, हम कह सकते हैं कर्मचारी हैं वो यहाँ काम कर रहे हैं और लगातार जो भीड़ है, भीड़ के नियंत्रण के लिए भी यहाँ पर काम किया जा रहा है। तो भाई साहब, यहाँ पर जो आप लोग काम कर रहे हो तो यहाँ पूछताछ के लिए लोग आ रहे हैं कि उसी काउंटर पे जा रहे हैं?
ये टैक्सी ड्राइवर अपनी गाड़ी को धीरे धीरे आगे बढ़ाते हुए
नहीं सर आ रहे हैं आ रहे हैं सारे आ रहे हैं।
आ रहे हैं। तो किस तरीके की पूछताछ, क्योंकि अब तो सब कुछ मोबाइल पे आ चुका है, तो आपसे क्या पूछने आते हैं?
कानून व्यवस्था को बनाए रखने में सहयोग करें।
Seat number platform number waiting confirmation और आगे क्या कहते हैं रास्ते में खाना मतलब कैटरिंग से सुविधा है कि नहीं है रूट डाइवर्जन है कि नहीं है गाड़ी लेट है तो कितनी लेट है और सीट नंबर है कितनी कंफर्म है ये सब।
रेल परिसर में घूमने वाले आपराधिक तत्व, असामाजिक तत्वों का ध्यान रखें।
ये सारी जानकारी आप देते हैं। तो क्या नाम है आपका?
ऋषि हितकारी।
तो यहाँ पर ऋषि गर्ग जी बता रहे हैं कि किस तरीके से लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं और इसी तरीके से हम कह सकते हैं यहाँ एक आरक्षण काउंटर भी है और आरक्षण काउंटर पर आकर आप करंट बुकिंग करा सकते हैं या अगर आपको आगे के लिए रिजर्वेशन चाहिए तो यहाँ पर आप रिजर्वेशन करा सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो स्पेशल काउंटर एक और लगाया गया है और यहाँ पर पूरी कोशिश की जा रही है। हालांकि भीड़ है तो भीड़ में आप कोरोना प्रोटोकॉल क्या फॉलो कराएंगे, ढेर सारे लोग हैं यहाँ पर जो खुद ब खुद कोरोना प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं। हम कह सकते हैं खुद ही मास्क लगाए हुए हैं, जिनके पास मास्क नहीं है वो गमछा बांधे हुए हैं। भाई साहब कहाँ जा रहे हैं?
जा रहे हैं बलिया जिला।
कहाँ जा रहे हैं?
बलिया जिला।
बलिया जा रहे हैं। तो मास्क की जगह आपने ये लगा लिया, तो बलिया के लिए रिजर्वेशन है आपका?
हाँ सर। हाँ।
तो यहाँ कैसी व्यवस्था है?
टिकट है। ठीक है।
व्यवस्था से संतुष्ट हैं?
हाँ हाँ ठीक।
तो यहाँ पर लोग संतुष्ट नज़र आ रहे हैं। आइए एक और भाई साहब हैं, उनसे पूछते हैं, कहाँ जाना है आपको?
हमें भैया गोंडा
गोंडा जाना है। क्या नाम है आपका?
राकेश सिंह।
तो आपको रिजर्वेशन है कि अभी करा रहे हैं?
अभी करा रहे हैं लाइन में लगे तो हैं।
तो आपको उम्मीद है कि मिल जाएगा रिजर्वेशन?
बिल्कुल मिल जाएगा।
और जो रेलवे की व्यवस्था है उसको लेकर क्या कहेंगे?
बहुत बढ़िया फर्स्ट क्लास।
तो यहाँ पर इनका कहना है कि रेलवे की फर्स्ट क्लास व्यवस्था है और लोग भी हैं, उनसे हम बात करेंगे। यहाँ पर लोग आराम भी कर रहे हैं क्योंकि उनको आगे जाना है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर आरक्षण काउंटर बनाए गए हैं, साथ साथ आरक्षण काउंटर हैं जिनको यहाँ पर हम कह सकते हैं लोगों को सुविधाएं देने का काम है। और यहाँ जो रेलवे के कर्मचारी हैं वो लगे हुए हैं, लोगों को बता रहे हैं कि जो उनकी क्वेरीज हैं उनको कहीं ना कहीं वो पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ और लोग भी हैं, उनसे पूछते हैं, भाई साहब यहाँ जो आरक्षण होता है वो किस तरीके का आरक्षण है और क्या करंट बुकिंग मिल रही है?
यस सर ये जो है छठ पूजा के रश को जो है क्लियर करने के लिए ये काउंटर लगाए गए हैं और जो भी गाड़ी के अंदर सीट उपलब्ध है उसका जो है यहाँ रिजर्वेशन किया जाता है।
अच्छा, तो यहाँ पर जो पैसा देने का काम है वो क्या इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से भी दे सकते हैं, यूपीआई से भी पेमेंट है कि सीधा कैश ही ले रहे हैं?
यू यहाँ सर कैश पेमेंट है यूपीआई पेमेंट अंदर की साइड पे हमारे करंट काउंटर पे जो मेन काउंटर है।
अच्छा अच्छा, यहाँ कैंसिलेशन भी होता है?
कैंसिलेशन हो जाएगा सर।
तो कैंसिलेशन के लिए भी यहाँ व्यवस्था है, साथ ही साथ आरक्षण की व्यवस्था है। क्या नाम है आपका भाई साहब?
मेरा राम सिंह सर।
तो राम सिंह जी बता रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर आरक्षण की व्यवस्था की गई है। तमाम लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं और लगातार ये काम है। और एक और बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ जब हम बात करते हैं तो एक बड़े-बड़े इलाके बनाए गए हैं और साथ ही साथ यहाँ एक और बड़ी चीज़ है, सीसीटीवी जगह-जगह लगाया गया है क्योंकि भीड़ पर नज़र रखनी है और भीड़ का मैनेजमेंट भी करना है। तो इसके लिए मिनी कंट्रोल रूम बनाया गया है जिसमें अधिकारियों को लगाया गया है। और हम कह सकते हैं जैसे जैसे त्योहारी भीड़ यहाँ बढ़ती चली जाएगी उसका अरेंजमेंट पहले से किया जा चुका है। एक और बड़ी चीज़ हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं कि किस तरीके से एक बड़ी स्क्रीन लगाई गई है। यहाँ पर एक बड़ी स्क्रीन लगाई गई है जिसमें जो लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं अगर उनके मनोरंजन की भी व्यवस्था है यहाँ पर। साथ ही साथ हम कह सकते हैं भोजपुरी गाने या इस तरीके की चीज़ें भी हैं, साथ ही साथ खबर भी दिखाई जा रही है। यानी खबर से आप कहीं ना कहीं दूर ना रहें क्योंकि दुनिया भर में जो हो रहा है हर एक व्यक्ति को कहीं ना कहीं प्रभावित करता है, लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो एक बड़ी स्क्रीन भी लगाई गई है। आगे हम आपको दिखाते हैं और क्या व्यवस्था की गई है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो ट्रेन, ट्रेनों की जो जानकारी है उसको भी इसमें डाला जा रहा है। Online train information display system है, जिसमें लोगों को सीधा सीधा हम कह सकते हैं रेडीमेड जानकारी मिल रही है कि जैसे जैसे जो जो ट्रेनें लगनी है उनके बारे में यहाँ पर सीधा सीधा जानकारी है। दूसरी सबसे बड़ी बात आपको मैं बताऊँ कि अगर यहाँ पर हम देखें तो यहाँ देख सकते हैं कि सीधा सीधा किस तरीके की, जैसे छठ पूजा की अगर हम बात करते हैं तो उसके बारे में भी यहाँ गाने चल रहे हैं, तमाम चीज़ें चल रही हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पर आरपीएफ का काउंटर भी लगा हुआ है और लगातार यहाँ सफाई भी की जाती है। अगर किसी ने गंदगी डाल दी है या कूड़ा कर दिया है तो उसको भी यहाँ पर साफ करने की कोशिश की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर इमरजेंसी कॉल सर्विस भी है, यानी निःशुल्क फ़ोन सेवा। कोई भी यात्री अगर कहीं अचा-, अचानक उसे ज़रूरत पड़ती है, उसका फ़ोन ही किसी ने मार दिया या कोई ऐसी घटना होती है तो कहीं ना कहीं उसके लिए निःशुल्क फ़ोन सेवा है।
नई दिल्ली railway station भारतीय रेल परिसर में आप सभी यात्रियों का तहे दिल से स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है।
यह आरपीएफ का काउंटर है रेल यात्रियों के लिए और ये हेल्प देने के लिए हेल्प डेस्क बनाई गई है। तो आरपीएफ लगातार कोशिश करती है कि यात्रियों के लिए जो इन्फॉर्मेशन है वो टाइम पर पहुंचती रहे।
आप सभी यात्रियों से अनुरोध है, मास्क लगाकर रखें व कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखें।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी देर पहले गंदगी हुई है, उसको तुरंत अब साफ़ किया जा रहा है। तो जब भीड़ होती है तो कहीं ना कहीं उसके लिए हम कह सकते हैं पूरा इंतज़ाम भी करना होता है। और यहाँ पर पंखों की व्यवस्था है। चलिए हम आगे आपको दिखाते हैं और क्या व्यवस्था है।
सभी यात्रियों से मेरा अनुरोध है, भारतीय रेल के द्वारा बार बार की जाने वाली उद्घोषणा को ध्यान में रखते हुए
छोटी-छोटी स्क्रीनें भी लगाई गई हैं जिसमें जो लोग बैठे हुए हैं वो अगर खबर देखना चाहें या कोई चीज़ देखना चाहें तो उसको यहाँ जानकारी दी जा रही है।
आप सही समय से सही प्लेटफॉर्म पर सही गाड़ी पर
चलिए हम आपको दिखाते हैं कि आईआरसीटीसी ने या हम कह सकते हैं भारतीय रेल ख-, रेल खान पान सेवा में क्या इंतज़ाम है, तो उसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से रेलवे ने व्यवस्था की हुई है।
पहुँचे व गाड़ी में बैठें।
क्योंकि जब हम ईस्ट बाउंड ट्रेनों की बात करते हैं, यानी पूरब की तरफ जाने वाली ट्रेनों की अगर हम बात करें तो उन ट्रेनों को कहीं ना कहीं पूरी तरीके से व्यवस्थित करने की ज़रूरत है।
गाड़ी चलने के तुरंत बाद ध्यान रखें, चलती गाड़ी में चैन पुलिंग करना, जंजीर खींचना एक दंडनीय अपराध है।
और 16 नंबर प्लेटफार्म पर हम कह सकते हैं त्योहारी जो ट्रेनें हैं उनको लगाया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय रेल खान पान सेवा, जो कि अब ज़्यादातर जगहों से हम कह सकते हैं इसकी जगह आईआरसीटीसी ने ले ली है या प्राइवेट प्लेयर्स ने ले ली है। लेकिन यहाँ पर आपके लिए व्यवस्था है, जनता खाना भी मिलेगा। इसमें खाने के अंदर क्या होता है ये दिखा सकते हैं भाई साहब। इस जनता खाने में पंद्रह रुपए में क्या दे रहे हैं? अगर पंद्रह रुपए की बात करें तो पंद्रह रुपए में आपको क्या मिलेगा? आप देख सकते हैं पूड़ियाँ मिलेंगी और उसी के साथ में आलू की सब्जी है और मिर्चा है, अचार है। तो ये व्यवस्था जनता खाने में की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर जो और चीज़ें हैं, जैसे मान लिया आप कोई कंपनी का ब्रांड लेना चाह रहे हैं तो उसकी भी व्यवस्था है यहाँ पर, और रेल नीर की भी व्यवस्था है। रेल नीर के लिए पंद्रह रुपए दीजिए, इससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। रेलवे का ये इंस्ट्रक्शन है। और रेलवे ने यहाँ पर हर एक चीज़ का रेट लिस्ट लगा रखी है, यानी आपको किसी तरीके की परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर एक एक चीज़ की यहाँ पर दरें लगी हुई हैं, यानी कम पैसे में आप सफ़र करिए।
भारतीय रेल नई दिल्ली railway station पर भारतीय रेल की ओर से सभी यात्रियों को दी जाने वाली मूलभूत सुविधाओं से मैं आपको अवगत कराना चाहता हूँ।
दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि railway की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि खाना अच्छा होना चाहिए, व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की बात करें तो पूरी कोशिश यही है कि जो त्यौहार पर कोई किसी को दिक्कत ना हो और ट्रेनें सही वक्त पर मिलें, क्योंकि 16 नंबर प्लेटफार्म को इसी के लिए आरक्षित किया गया है।
पंडाल के ठीक सामने भारतीय रेल की ओर से पुरुष शौचालय, महिला शौचालय और पीने के पानी की सुगम व्यवस्था की गई है।
वहाँ पर त्योहारी सीजन के लिए जो स्पेशल ट्रेनें हैं उनको वहाँ से भेजा जाएगा और किसी का प्लेटफार्म हम कह सकते हैं लास्ट मोमेंट पे चेंज करने की बात तो कतई नहीं होनी है।
पंडाल के अंदर ही रेल यात्रियों के लिए rail ticket counter, rail ticket enquiry counter बनाए गए हैं।
इसके लिए भी रेलवे ने पूरी व्यवस्था कर रखी है। कैमरामैन अंकित के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।